उत्तर प्रदेश में चुनाव खत्म हो गए हैं, लेकिन चुनाव से पहले जिस बात की चर्चा थी, यानी बहुत ज्यादा चर्चा थी, वो ये थी कि योगी आदित्यनाथ से ब्राह्मणों की नाराजगी है। इस बार ब्राह्मण बीजेपी को वोट नहीं देंगे, तीस परसेंट देंगे, सत्तर परसेंट देंगे। लेकिन एक और बात की चर्चा ये थी कि इस बार जो है राजपूत जो योगी आदित्यनाथ की जात की वजह से, यानी उनका जो कास्ट है उसकी वजह से लामबंद होंगे। लेकिन जो परिणाम यानी जो पोस्ट पोल सर्वे आया है सी एस डी एस लोकनीति का, उसमें आंकड़े काफी चौंकाने वाले हैं। नमस्कार, मैं हूं रजत सिंह और आप देख रहे हैं UPTak. दरअसल लोकनीति सी एस डी एस के पोस्ट पोल सर्वे में ये बताया गया है कि इस बार ब्राह्मणों ने ज्यादा वोट किया है, जबकि राजपूत उनसे थोड़े से पीछे रह गए। दरअसल बीजेपी गठबंधन को इस बार ब्राह्मणों ने ज्यादा वोट दिया है। Lokniti C S D S post poll survey के मुताबिक दो हज़ार बाईस चुनाव में नवासी फीसदी ब्राह्मणों ने बीजेपी प्लस को वोट दिया है, वहीं सत्तासी फीसदी ठाकुरों ने बीजेपी प्लस को वोट दिया है। मतलब ब्राह्मणों ने ज्यादा एकजुटता दिखाई, चर्चाओं के विपरीत रहे। वहीं वैश्य यानी बनियों ने तिरासी फीसदी और अदर अपर कास्ट ने अठहत्तर फीसदी वोट दिया है। वहीं अगर दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव की बात करें तब भी ब्राह्मणों ने बीजेपी की तरफ एक तरफा वोट किया था। Lokniti C S D S post poll survey के मुताबिक बीजेपी को उस वक्त बयासी फीसदी ब्राह्मणों ने वोट दिया था, जबकि तब बीजेपी को नवासी फीसदी राजपूतों ने वोट दिया था। ऐसे में देखें तो दो हज़ार उन्नीस के मुकाबले में दो हज़ार बाईस में राजपूतों ने बीजेपी को कम वोट दिया है। वहीं अगर वैश्यों की बात करें तो बीजेपी को बहत्तर फीसदी वोट मिले थे। वहीं अगर अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी की बात कर ली जाए तो वहां पर काफी हद तक निराशा लगी है। अखिलेश यादव ने भी ब्राह्मणों की साधने की कोशिश में काफी कुछ किया था। परशुराम से लेकर विनय शंकर तिवारी तक कोई भी अखिलेश यादव के काम नहीं आया। Lokniti C S D S post poll survey के मुताबिक दो हज़ार बाईस चुनाव में सिर्फ छह फीसदी ब्राह्मणों ने समाजवादी पार्टी को वोट दिया है, जबकि सात फीसदी ठाकुरों ने वोट दिया है। हालांकि बारह फीसदी वैश्य और सत्रह फीसदी अन्य अपर कास्ट ने सपा को वोट किया है। वहीं अगर हम बीएसपी की बात करें यानी मायावती की, तो उनकी हालत काफी खराब रही। वो भी काफी दावा ठोक रही थी, सतीश मिश्रा के जरिए ब्राह्मण सम्मेलन कर रही थी, लेकिन उसका असर बिल्कुल भी नहीं देखने को मिला। Lokniti C S D S post poll survey के मुताबिक दो हज़ार बाईस में राजपूतों ने दो फीसदी बीएसपी को वोट दिया, एक फीसदी वैश्यों ने और एक फीसदी अदर अपर कास्ट ने वोट दिया है। तो कुल मिलाकर अगर इस पोस्ट पोल सर्वे को माने तो इस बार ब्राह्मणों ने बीजेपी को जमकर वोट दिया है, राजपूतों ने भी जमकर वोट दिया है, लेकिन हालांकि ब्राह्मणों की तुलना में थोड़े कम है, लेकिन लगभग लगभग बराबर है। अगर हम पूरा बिग पिक्चर देखें या पूरी बिग पिक्चर देखें तो अपर कास्ट ने बीजेपी का साथ दिया है, जबकि सपा और बसपा इस मामले में कमजोर पड़ गए। यानी कि हम ये कहें कि अपर कास्ट को रिझाने में अखिलेश यादव फेल हो गए तो गलत नहीं होगा। ये तो रही बात ब्राह्मण, ठाकुर और राजपूतों की, लेकिन और किस जाति ने किस तरीके से वोट दिया ये भी हम बताएंगे। और ये अगर आप जानना चाहते हैं तो आपको देखते रहना होगा UPTak. नमस्कार।